नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग? आज वम इस वीडियो में जमेटरी चेप्टर से कंसेप्ट समझेंगे, एक नया और क्युशन प्रैक्टिस करेंगे प्रीविएस वीडियो में हमने बौत सारे कंसेप्ट पढ़े और क्युशन प्रैक्टिस भी की है कुछ आपको अगर किसी भाई ने देखे होंगे तो कुछ भाई को समझ में आयोंगे कुछ को नहीं समझ में आयोंगे कोई बात नहीं आगे बढ़ते चलो कुछ ना कुछ समझ में आएगा एक्जाम आने वाला है CGL भाई करो फटाबट देखो आज हम इस वीडियो में जो कंसेट पढ़ने वाले हैं वो भी बहुत इंपोर्टेंट है आप कंसेट पर ध्यान देना है देखो ये मैंने एक ट्रेंगल बनाया नहीं नहीं ये ट्रेंगल थोड़ा सा गल्द बनाया इसको लाइन को थोड़ा सा ते ढालो ठीक है और ये यहां से फिर एक ट्रेंगल बनाओ भाई और ये नाम देदो A, B, C और D ठीक है ये पॉइंट हो गया P, A, D जो A, B है वो पैरल है C, D की P से हमने एक लंब डाला P से हमने एक यहां पर पॉइंट से एट पॉइंट क्यू से मिलाया और जो P के होँए ये पैरलल है इसके और इसके मतलब A, B, पैरलल है C, D के, पैरलल है P के ठीक है ये C, D से बात यहां पर हमने इस डाइगराम से जानी अब रिलेशन क्या है relation के result क्या निकलेगा क्या formula बनेगा formula बनेगा यह अगर हमारी x है length यह z है और यह y है तो formula बना z निकालने का इस pq की length निकालने का formula है x y इन दोनों की multiply upon में x plus में y अब यह है concept इसको अगर आप याद कर लो तो अच्छा है भाई देखो बाई concept में क्या है हमने एक triangle बनाया फिर इस triangle में से फिर यहाँ से एक triangle बनाया यह जो a b है यह parallel है p क्यों के p से q को एक point q डाल के हम पे मिलाया और जो c d है यह भी parallel है मतलब क्या है यह तीनों line parallel है a b parallel है c d के और parallel है p क्यों के आच्छा relation क्या है, relation हमें कि उसे में पुछेगा, इसकी length निकाल लो, तो इसकी length निकालनी होगी, तो उसका direct formula क्या है, z बराबर x और y इनके दोनों की गुना, आप उनमें x पलस में y, अब ये कैसे आया, थोड़ा सा और देख लो, explain कर देता हूं भाई में, देखो, triangle b, c, d को देखो आप, triangle b, c और d, triangle b, c, d, इस triangle को अगर हम देखें, तो इसको आप ऐसे अपनी नजर में कुछ ऐसे देख सकते हो, ये p, ये q, ये b, और ये c, और ये d, ठीक है भाई, ये है हमारी z, ये हमारी y, अब यहाँ पे, base same है, corresponding length के हिसाब से तो b, क्योई, upon में b, d, ये equal होगी, किसके भाईया, b, क्योई के लिए ये z, तो z upon में y, ये हमें concept पता है, ठीक है, हमने theorem's पड़ी हैं, अगर आपको याद होगा तो, आच्छा, और भाई, अब अगर हम इस triangle से देखें, triangle a, b, d, ठीक है, इसमें अगर हम देखें, तो ये x है, ये हमारी b, क्योई, ये z है, ये a, ये b, और ये d, तो इसमें क्या होगा, ये, और ये, मतलब, जो ये क्या है, क्योई होगा, क्योई, d, या d, क्योई, upon में, ये हो जाएगा, d, b, बराबर होगी, z upon में x के, ठीक है भाई, हाजी होगी, दो चीज़ आगी, हमारे पास, दोनों triangle के सा आप से, अब b, सेम है, तो इनको भाई, बराबर रख दो, z upon में x, इसको, और इसको, मतलब, इसको, और इसको उठा के, बराबर कर दो, बे सेम है, जेड अपॉन में y, अब ये हो जाएगा, जेड जेड क्या है हमारी, भाई, इसको आप d क्योई, पुलस में b क्योई, अब पॉन में b, सेम है, बीडी, और बीडी, तो ये हो जाएगा, बीडी, ठीक है, अब भाईया, अब क्या, अब तो जिंदगी, नर्क बन गई है, इक्वलम में हो जाएगा, ये अख छुली क्या है, डी, क्योई, D क्यों प्लस में क्यों B actually है क्या BD तो है BD है तो BD से BD कट जाएगा ठीक है यहां पर 1 बचा तो Z इधर आएगा कॉमन है तो इधर आएगा तो यह बन जाएगा 1 अपोन में X प्लस में 1 अपोन में Y is equal to 1 अपोन में Z हो जाएगा अगर नहीं हो जाएगा अच्छा जी हो जाएगा अब यहां पर LCM लोगे तो Y प्लस में X इनका LCM लोगे दोनों का तो Y प्लस में X अपोन में XY is equal to 1 by Z ठीक है भाई और Z की value निकाल नहीं हो तो XY अपोन में Y प्लस में X य यह length निकालनी हो तो हमें यह formula लगाना है, बस सीधी सी बात है, अब यह question है, इनकी practice करते हैं इसी concept के उपर, यह सारा जो मसला है ना, आप इसको अगर solve करोगे, तो भाई या, तो भाई जो result निकाला है हमने, z is equal to x, y upon x plus z, x plus y, इसका result क्या आएगा, a, b की form में है आप इसको solve देखोगे पढ़के, तो जो result आएगा, जो हमारा result निकालना होगा, z वो आएगा, a, b upon a plus b, ठीक है, a, b upon a plus b, c option हमारा यहां पर ठीक हो जाएगा, यह इस question का answer आएगा, क्योंकि यह जो data आप सिब sub 3 point on the side P, Q, acute angle, triangle, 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 P, Q, R बनाओगे, ठीक है, एक triangle यह बनाओगे, उसके बाद एक triangle और गिवन होगा, यहां पर कहीं ना कहीं, मतलब सारा data इस तरह का diagram बनेगा आपका, यह मैं बना देता हूँ, आपको और समझ में आ जाएगा, अगर आप इसको पढ़को, पढ़के, अगर इसको solve करोगे, तो, ठीक है, यह इसके parallel होगी, यह इसके parallel होगी, पूछेगा, यह वाली value निकालो, ठीक है भाई, तो हमें यह value इन, alphabet में किसकी form में होगी, A, B, upon में, A, plus में, B, C, option हमारा है, यहाँ पे ठीक होगा, उसके बाद है यह question देखो, इन given figure, हमें यह figure given है, AD parallel है, FE के और BC के, अच्छा, AD is 8, BC 12, और then FE की length निकालनी है, तो FE की length का formula क्या होगा, इन दोनों की गुना, 8 गुना में 12, और इ formula के साब से, 12, 8 कितना होता है भाई, 12, 8 होता है, 8, 16, 12, 96, और 8, plus में 12 कितना हो गया भाई, यह हो गया, 20, काट दो जो भी कटे हैं, आप अपने हिसाब से काट सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, 10 को बाहर निकाल लो, 2 से काट दो, 2 से, 2, 4, 8, 2, 8, 6, 4.8, इस question का answer बनेगा, यह option हमारा यहाँ पर ठीक हो जाएगा, उसके बाद है भाई, यह question, two poles है, यहाँ पर अभी diagram बनाना पड़ेगा, दो poles है, एक के height है भाई, 2 meter, और तीस, एक के height है, 3 meter, और 5 meter अपार, 5 meter का distance है, इन में, अच्छा, the height of the point intersect each other, इनकी जो height है, वो intersect करती है, each other, यह intersect कर गी on the foot of the opposite pole, वही foot यह हो गया, इस opposite pole के, इस का top का, और इस opposite pole का foot यह हो. यह point हो गया, foot of the pole, अच्छा, the height of the pointoft intersection, line joining on the top, अच्छा, ठीक है, अब हमें निकालना क्या है, हमें इस point की length निकालना है, x की, the height of the point, अच्छा अब हमें इसकी लेंथ निकालनी तो इसकी लेंथ निकाल देंगे एच इसको हैच मान लो हाइट निकालनी तो एच इसका हो जाएगा इसकी दो गुना दो और तीन और दो प्लस में तीन दो ती इच्छा है अपने पांच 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 एकम पांच और पांच दो निदस 1.2 इस question का answer बनेगा बी option हमारा यहां पर ठीक हो जाएगा उसके बाद है यह question given figure है AB parallel है PKO के PKO parallel है CD के AB minus CD AB minus CD इन दोनों का difference दे रखा है 72 AB मैं लिख देता हूं minus में CD given as 72 और BP और PC BP और इनका ratio पांच रेशो तीन ठीक है भाई और then the length of PKO के length निकालनी है हाँ triangle ABC ABC और triangle similar होगा triangle क्यों PC के क्यों P और C अरे ये वाला जो हमने अभी concept देखा था ना AB और ये होगा क्यों और P और C ये छोटे बड़े triangle ये triangle और ये पूरा बड़ा triangle एक दूसरे के similar है आ जी similar है तो CP upon में ये हो जाएगा CB बराबर होंगे किसके वहिया ये बराबर होंगे क्यों QP upon में AB के होंगे क्यों नहीं होंगे भाई जो ratio इसका होगा ये ratio इसका होगा तो CP ratio CB कितना है CP है 3 और CB है पूरा 8 तो जो QP है इसका ratio भी 3 ratio 8 होगा क्यों होगा हाजी होगा बिलकुल होगा QP का आ गया हमारा भाई 3 और जो AB है उसका आ गया 8 अब आप इस triangle गो देखो triangle d b d c ठीक है ये triangle हो जाएगा है ना और इसमें ये हमारा qp ये हमारा d और ये c और ये b ठीक है अब इसमें जो बड़ा triangle और छोटा triangle है ये दोनों similar होंगे similar होंगे तो भाई bp अपॉन में bc बराबर होगी qp अपॉन में dc के होगी कि नहीं होगी भाई या c d कह सकते हो तो जो रेशो bp का रेशो क्या है bp है 5 bc कितना है 8 ठीक है तो qp और इसका रेशो भी क्या ह होगा 5 rz ワ8 होगा हाँ जी होगा क्यों नशेंगा तो यहाँ पे हमें रेशो मिल गया इसका होगा क्या नाम है यह ओगा आपका बड़े का यह छोटे का तो यह हो जाएगा cd का रेशो हो जाएगा 8 और इसका हो जाएगा 4 नहीं इसका हो быстр है तो क्यमितना 5 ज़क्त हो ön 0 5 चीज देखो इसका रेशो इसका रेशो आगया एक लाइन के दो रेशो आए है मतलब अलग लग ट्रेंगल से तो ये पांच है और ये तीन है तो इनको हम common बना लेंगे equal बना लेंगे ये भाई तीन है और ये एक पांच है तो अगर इसमें तो जो इस साइड वाला जो के उप्रिशो आए ता तर में किससे मल्टीप्लाइख करेंगे था major 1, तो ये जारिश शॉप दो करें इसका 40 हा गया उस side का 24 हा गया हमसे पूछा क्या था हमसे पूछा है पीक्यों की length निकालनी है ना अच्छा ये 40 हा गया और इसने बोला है कि जो AB और CD AB और CD का difference है AB है 40 और CD है 24 इनका difference हमारे कितना given है बहतर given है ठीक है आएगा कितना 10 में से 4 जाएगा 6 और 3 में से 2 जाएगा 16 ठीक है 16 आया है actual में जो difference है लेकिन given है बहतर ये बहतर कितना गुना जादा है भाई या 4.2 अगर आप 16 में 4.5 की multiply करोगे तो बहतर आएगा तो भाई PKO की value निकालनी थी ना PKO हमारा कितना है PKO where is PKO PKO है हमारा 15 और तो 15 में भी हम 4.5 की multiply करेंगे तो आएगा 66.5 इस question का answer बनेगा भाई 67.5 ए ओप्सन हमारा यहां पर ठीक हो जाएगा उसके बाद है भाई ये question उसके बाद है भाई ये question बढ़िया question है देखो in the given figure AB parallel है CD के if the area of triangle A, B और E इसका area और triangle C, D, E इसका area इसका 16 और इसका 25 हमें area given है respectively find the area of triangle B, C, E इसका area निकालना है इस diagram में आपको canchy figure दिख रहा है हाँ A, C, D, B ये एक canchy figure है आमने सामने तो दोनों parallel हो गई अच्छा अब ये parallel हो गई तो आप ये एक बाद बताओ ये दोनों parallel line को एक traverse line काट रही है ये traverse line काट रही है तो ये जो angle है vertically opposite angle ये क्या है आमने सामने की ये angle दोनों बराबर होंगे हाँ जी ये alpha है तो भईया इसके हिसाब से ये alpha होगा हाँ होगा ये अगर theta है तो ये भी theta होगा ठीक है corresponding angle यार corresponding angle vertically opposite angle ठीक है तो ये सब अगर आपने पढ़े हैं तो आपको समझ में आगे होगा कि ये चीज मैंने कैसे की है आप इसको ऐसे देख सकते हो दो parallel line है उसको एक traverse line काट रही है ये angle इस angle के बराबर होता है ये traverse line के साब से ये angle इस angle के बराबर होता है ये angle ये इसके बराबर हो figure का हो गया अच्छा हो गया अब आओ इस sketchy figure से ही concept से हमारा निकल गया अभी ट्रेंगल सिमिलर तो होगे तो यहाँ पर हमें पता चलेगा area हमें given है इसका triangle का और इस triangle का तो corresponding sides अगर मानलो हमें given होती है और बोल दे कि भाया area निकालो तो area हम कैसे निकालते हैं अगर triangle similar हो ज गयते हैं तो वो area का ratio आ जाते हैं हाँ भै विलकुल आ जाते है तो area तो हमें given है 16 और 25 ठीक है यह square है तो यह square है बहुत है तो यह इधर आएगा तो root में हो जाएगा ये 16 का root और ये 25 का root 16 का root क्या होता है? 4 और 25 का root हो जाएगा 5 ये तो आगया भया हमारा corresponding side का ratio area का ratio बोले तो 4 का ratio कर दो 5 का square sorry 5 का square और 4 का square कर दो 16 और 25 area आजाएगा इन triangles का corresponding side पुछे तो corresponding side आप ऐसे निकाल दोगे तो भया corresponding side कौन सी बनेगी हम यहाँ पे हमारी तो corresponding side तो भाई 16 और 25 है ना तो corresponding side ये हो गई और ये हो गई ठीक है? तो भाई corresponding side बनेगी है हमारी 4 बनेगी ये 5 बनेगी ठीक है ये क्या है? 4, 4, 16 है ना जो area है और ये तो यहाँ पे भी जो area होगा इस ट्रैंगल का चार से multiply करतो चार पंजे 20 तो 20 इस question का answer बनना चाहिए 20 है option में ये option हमारा यहाँ ठीक हो जाएगा तो आज हम इस वीडियो में इतने question करते हैं गाईस next वीडियो में और question practice करेंगे तब तक के लिए thank you वीडियो आपको ठीक लगी तो लाइक करना चैनल पे नए हो तो subscribe करना